सर ये बताइए ujiarpur जो सीट है नित्यानंद राय लड़ रहे हैं और आलोक मेहता कौन किस पर भारी पड़ेगा?
केंद्रीय राज्य गृह मंत्री उम्मीदवार हैं एनडीए के और उनका मुकाबला है आरजेडी के आलोक मेहता से। तो लगातार वो चुनाव वहाँ से जीतते रहे हैं। इस बार भी पार्टी ने उनको ही मैदान में उतारा है, लेकिन मुश्किल है, जहाँ भी वो चुनाव प्रचार करने जा रहे हैं लोग सवाल जवाब उनसे कर रहे हैं। नित्यानंद राय से जो खुश नहीं है वो भी नित्यानंद राय को वोट देंगे। ये मोदी फैक्टर का कमाल है।
सर मोदी फैक्टर 2019 में ज़्यादा तेज था कि इस बार ज़्यादा तेज है?
नहीं, 2019 में बहुत ज़्यादा था, उस समय तो कोई लड़ाई दिख ही नहीं रही थी कि लोकसभा चुनाव में यादव भी वोट दे देते हैं बीजेपी को। आरजेडी के कार्यकर्ता ज़्यादा एग्रेसिव रहते हैं, वो उनका चुनाव प्रचार भी काफ़ी एग्रेसिव दिखता है और कभी-कभी वो जीत का कारण तो कभी कभी हार का कारण भी बनता है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, स्वागत है आपका citypostlive में। मैं हूं मुस्कान और आपको बता दें कि चौथा चरण का चुनाव बिल्कुल पास आ चुका है। जी हाँ, चुनाव जोरों शोरों से चल रहा है और लोग भी चुनाव देने, मतदान देने जा रहे हैं। और आपको बता दें कि चार फेज़ में जो होने वाला है, पांच जगह होने वाला है, दरभंगा, ujiarpur, समस्तीपुर, बेगूसराय और मुंगेर। जी हाँ, हॉट सीट बना हुआ है। वैसे सारे सीट जितने भी हैं बिहार के हॉट सीट ही बने रहते हैं, मुकाबला बराबरी का है। अभी हम बात करने के लिए आए हैं ujiarpur को लेकर, जिसमें नित्यानंद राय हैं, एनडीए के एनडीए ने उतारा है नित्यानंद राय को और राजद ने उतारा है आलोक मेहता को। आइए चलिए बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ है वरिष्ठ पत्रकार shrikant pratyush. सर ये बताइए, ujiarpur जो सीट है नित्यानंद राय लड़ रहे हैं और आलोक मेहता, कौन किस पर भारी पड़ेगा?
देखिए, ujiarpur से नित्यानंद राय केंद्रीय राज्य गृह मंत्री उम्मीदवार हैं एनडीए के और उनका मुकाबला है आरजेडी के आलोक मेहता से। आलोक मेहता भी कद्दावर नेता हैं, वो कुशवाहा के बड़े नेता हैं। पिछली बार भी वही चुनाव लड़े थे, लेकिन नित्यानंद राय ने उनको हरा दिया था। और हार की वजह यह है कि यादवों का कहीं ना कहीं समर्थन नित्यानंद राय को भी मिलता है। अगर यादव गोलबंद रहते आरजेडी के पक्ष में तो नित्यानंद राय का जितना मुश्किल था, लेकिन यादव वोट में डिवीजन होता है नित्यानंद राय की वजह से, इसलिए वो चुनाव जीतते हैं। तो लगातार वो चुनाव वहाँ से जीतते रहे हैं। इस बार भी पार्टी ने उनको ही मैदान में उतारा है, लेकिन मुश्किल है, जहाँ भी वो चुनाव प्रचार करने जा रहे हैं लोग सवाल जवाब उनसे कर रहे हैं और वो सवाल जवाब से बचते हुए नजर आ रहे हैं। तो एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर है, मंत्री हैं, क्षेत्र में कम गए या जाने का मौका नहीं मिला, चुनाव में ही जा रहे हैं अचानक वोट मांगने, तो लोग सवाल जवाब कर रहे हैं। लेकिन मोदी फैक्टर वहाँ काम करता हुआ दिखाई दे रहा है। जो भी निचले तबके के लोग हैं, अति पिछड़े पिछड़े समाज के लोग हैं, वो मोदी के कल्याणकारी योजनाओं से प्रभावित हैं और वो मोदी मोदी कर रहे हैं। नित्यानंद राय से जो खुश नहीं है वो भी नित्यानंद राय को वोट देंगे।
ये मोदी फैक्टर का कमाल है।
सर, मोदी फैक्टर 2019 में ज़्यादा तेज था कि इस बार ज़्यादा तेज है?
नहीं, 2019 में बहुत ज़्यादा था, उस समय तो कोई लड़ाई दिख ही नहीं रही थी और 40 में से उनतालीस सीटें एनडीए जीत गया था। केवल किशनगंज की सीट यूपीए के हाथ आई थी, कांग्रेस पार्टी जीती थी। लेकिन इस बार ऐसी बात नहीं है, हर सीट पर कांटे की लड़ाई है। उजियारपुर में भी नेक टू नेक फाइट है। आलोक मेहता के पक्ष में यादव गोलबंद नजर आ रहे हैं। आलोक मेहता ये कह रहे हैं, वो नित्यानंद राय यादव समाज से आते हैं, वहाँ यादव वोटर सबसे ज़्यादा हैं, तो नित्यानंद राय के बारे में कुछ उल्टा पुल्टा बोलकर आलोक मेहता यादवों को नाराज़ नहीं करना चाहते। तो यादवों को ये समझा रहे हैं कि नित्यानंद राय मुखौटा हैं, उनको आगे करके उनके कंधे पर राइफल रख के बीजेपी लालू यादव तेजस्वी यादव पर निशाना साध रही है। मतलब नित्यानंद राय का सपोर्ट अगर यादव करेंगे तो उससे नुकसान लालू तेजस्वी का हो रहा है। वो विश्वास दिला रहे हैं, वो समझा रहे हैं यादवों को। अब यादव वाकई समझ गए और जिस तरह से हर सीट पर गोलबंद देख रहे हैं इस बार यादव मुस्लिम, उसी तरह से गोलबंद हो गए तो मुश्किल बढ़ जाएगी नित्यानंद राय की। लेकिन इतना आसान काम ये नहीं है। आलोक मेहता भी वहाँ से एक बार चुनाव जीते हुए हैं, लेकिन अभी मोदी फैक्टर जो ग्राउंड लेवल पर काम कर रहा है उसकी बदौलत नित्यानंद राय मैदान में टिके हुए हैं। तो वहाँ कौन जीतेगा कौन हारेगा अभी बता पाना मुश्किल है, क्योंकि यादव किसका साथ देंगे, क्योंकि यादवों को क्या चाहिए कि उनका समाज का नेता पावर में रहे। तो नित्यानंद राय को तो बहुत पावर दिया बीजेपी ने, उनको केंद्रीय गृह राज्य मंत्री बना दिया। नित्यानंद राय को मुख्यमंत्री, भावी मुख्यमंत्री के रूप में भी देखा जा रहा था कुछ दिन पहले तक, लेकिन अभी वो चर्चा में नहीं है मुख्यमंत्री पद को लेकर। लेकिन केंद्रीय गृह राज्य मंत्री तो महत्वपूर्ण पद होता है, बीजेपी ने दिया, तो कहीं ना कहीं यादव वोट में डिवीजन होने की गुंजाइश अभी भी है। लेकिन दूसरी सीटों पर जिस तरह से यादव मुसलमान इस बार गोलबंद हैं, अगर लोकसभा चुनाव में इस बार भी गोलबंद हो गए तो मुश्किल होगी। देखिए होता क्या है कि लोकसभा चुनाव में यादव भी वोट दे देते हैं बीजेपी को, राष्ट्रवाद के नाम पर, सनातन के नाम पर, लेकिन विधानसभा में यादव पूरी तरह से गोलबंद रहते हैं बीज आरजेडी के पक्ष में। तो ये लोकसभा का चुनाव है तो नित्यानंद राय उम्मीद कर रहे हैं कि यादव उनका साथ देंगे राष्ट्रवाद के नाम पर और सनातन के नाम पर। उसी उम्मीद पर वो टिके हुए हैं, लड़ाई में बने हुए हैं। लेकिन आलोक मेहता को विश्वास है कि इस बार यादव झांसे में नहीं आएंगे, इस बार यादव गोलबंद रहेंगे पूरी तरह से उनके पक्ष में, तो वो भी चुनाव जीत सकते हैं। तो लड़ाई कांटे की है, मुकाबला कांटे का है। और हमने तो नित्यानंद राय का भी चुनाव प्रचार कवर किया है, आलोक मेहता का भी कवर किया है।
ज़्यादा धुआंधार किसका लगा है सर?
नित्यानंद राय तो गाड़ियों के काफिले के साथ अकेले घूम रहे हैं चुनाव प्रचार में, उनके कार्यकर्ता समर्थक भी होंगे कुछ, मुट्ठी भर, एक दर्जन गाड़ियां हैं तो 10-20 लोग रहते हैं उनके साथ। लेकिन आलोक मेहता का तो आरजेडी के प्रत्याशी हैं तो आप सोच सकते हैं बहुत ताम झाम है, गाड़ियों का काफिला भी बड़ा और समर्थक भी ज़्यादा।
आरजेडी के जितने भी जो लड़ रहे हैं चुनाव में, उनका सबका धुआंधार प्रदर्शन रह रहा है, गाड़ी तो गाड़ी ही, आदमी का जन सैलाब रह रहा है। क्या ये राजद का ये वो है क्या, मतलब थंबनेल टाइप का है क्या कि रहेगा तो पूरा धुआंधार रहेगा, पूरा रोड शो बनाएंगे?
आरजेडी के कार्यकर्ता ज़्यादा एग्रेसिव रहते हैं, वो उनका चुनाव प्रचार भी काफ़ी एग्रेसिव दिखता है और कभी-कभी वो जीत का कारण तो कभी कभी हार का कारण भी बनता है। ज़्यादा अति उत्साहित होंगे, ज़्यादा हुड़दंगई करेंगे तो निचले तबके के लोग, अति पिछड़े पिछड़े समाज के लोग डर जाते हैं कि ये जीतेंगे तो क्या होगा। और उत्साही रहते हैं, ज़्यादा उत्साह दिखाते हैं तो संभावना भी रहती है कि लड़ाई अच्छी होगी। तो आलोक मेहता के साथ भी यही प्रश्न है कि जो यादव हैं कितने गोलबंद उनके पक्ष में रहते हैं, कितने अनुशासित रहते हैं, जो अति पिछड़े पिछड़े समाज के लोग हैं उनको किस हद तक जोड़ पाते हैं। अगर वो जोड़ पाने में कामयाब रहे, अति पिछड़ों पिछड़ों का विश्वास हासिल करने में कामयाब रहे तो चुनाव जीता जा सकता है, लेकिन बहुत आसान नहीं है। आलोक मेहता के साथ हजारों लोग चलते हैं, गाड़ियों का काफिला होता है, गाड़ियों का काफिला तो नित्यानंद राय के साथ भी होता है, लेकिन हजारों लोग नहीं चलते हैं। वो गाड़ी से चुपचाप उतरते हैं अकेले, बाकी लोग गाड़ियों में बैठे रहते हैं, वो अकेले उतरते हैं और एक छोटा सा माइक लिए हुए हैं, उसी माइक से जहाँ भी गांव में गए 5-10 लोगों को संबोधित किया और हाथ जोड़कर वोट मांगा, चले चल गए। जहाँ लोग शिकायत करने लगे उनको आश्वासन दिया कि ठीक है अब दूर कर देंगे, चले गए। तो उनका चुनाव प्रचार तो बिल्कुल साइलेंट मोड में है, एकदम पता ही नहीं चलता कि चुनाव प्रचार कर रहे हैं, एकदम बिल्कुल रोड से उतरते हैं, गांव में घुस जाते हैं, प्रचार किया, गए, छोटा सा माइक पर बोले और फिर गाड़ी में बैठे निकल गए मेन रोड पर। तो उनका चुनाव प्रचार का तरीका एकदम अनोखा है, आप देख लीजिएगा तस्वीर में। और आलोक मेहता का बहुत धमाकेदार चुनाव प्रचार है, बहुत एग्रेसिव है। अब जीतेगा कौन ये कहना मुश्किल।
तो आप सुन रहे थे, आप भी अपना ओपिनियन दे सकते हैं ujiarpur में कौन होगा किस पर भारी। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ, धन्यवाद।